आज हम पूरे 50 प्रश्नों का मॉडल पेपर डिस्कस करने वाले हैं। वैसे हमारा ये 50 प्रश्नों का मॉडल पेपर हम हर संडे को डिस्कस करते हैं, परंतु कुछ विद्यार्थियों के एग्जाम 28 फरवरी को हैं, तो उन्हीं के लिए स्पेशल हमारा ये मॉडल पेपर है। आज और कल दोनों दिन हम 50 प्रश्नों का नया मॉडल पेपर डिस्कस करेंगे ताकि इनकी अच्छे से प्रैक्टिस हो सके एग्जाम से पहले। और जिनका आने वाला एग्जाम है 25 अप्रैल या फिर और किसी दिन, वो भी अपना पूरा कंप्लीट टेस्ट लगाकर चलेंगे। बिल्कुल आपके पेपर की तरह हमने ये 50 प्रश्नों का पेपर डिज़ाइन किया है। तो चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखो जी, प्रश्नों की संख्या यहाँ पे 50 है और आपको टारगेट लेकर चलना है 45 प्लस क्वेश्चन ठीक करने का। ओके, और आप सभी को बता दूं, जिनका भी 100 नंबर का फिजिकल है वो कम से कम 35 क्वेश्चन ठीक कर देंगे तो उनका सिलेक्शन जो है वो 99% सिक्योर हो जाएगा कि उनका सिलेक्शन हो ही जाएगा। ठीक है, अब 35 ऐसे मत ठीक करना कि आपने 45 क्वेश्चन करे और उसमें से 10 क्वेश्चन गलत हो गए, फिर जाके आपके 35 क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, तो फिर एक बटा चार नेगेटिव मार्किंग लगेगी और आपके 35 में से भी नंबर कम हो जाएंगे। मतलब आपके काट पीट के 35 क्वेश्चन तक ठीक होने चाहिए, नेगेटिव मार्किंग काट कूट के। ओके, और जिनका 88 नंबर का फिजिकल है वो अपने उस हिसाब से लगा ले कि आपके 42 से 43 क्वेश्चन ठीक होने चाहिए, है ना। बेसिकली हमको 170 तक टारगेट लेकर चलना है। अब देखो, जरूरी नहीं कि आपकी कट ऑफ 170 ही जाए, परंतु जो 1 नवंबर को एग्ज़ाम हुए थे उनके अंदर कुछ एग्ज़ाम्स में जो है वो 172 तक कट ऑफ गई थी आपके एग्ज़ाम की फाइनल लिस्ट की। ओके, और कुछ की 158 तक भी थी। तो हम मैक्सिमम लेकर चलेंगे, जरूरी नहीं कि आपकी 170 प्लस ही जाए, क्या पता आपकी इसके बीच में ही रहे कट ऑफ, या फिर 158 से भी कम हो सकती है, बहुत कम चांस है इसका। बट आप टारगेट अपना 170 लेकर चलेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, तभी आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर अचीव कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है सामान्य ज्ञान का, कुल देशांतर रेखाएं कितनी हैं? अपना बिल्कुल कंप्लीट टेस्ट लगाना है और देखिएगा आपका स्कोर आज के टेस्ट में कितना हो रहा है। तो यहाँ पर जिन्होंने भी ऑप्शन सी को आंसर दिया है 360, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। कुल देशांतर रेखाओं की संख्या 360 है। ओके, चलो सेकंड है आपके सामने, भारत रत्न पुरस्कार किस वर्ष प्रारंभ किए गए? In which year Bharat Ratna award were started? 1954, 1956, 1955 या फिर 1951। तो यहाँ पर जिन्होंने भी ऑप्शन ए को आंसर किया है उन्नीस सौ चौवन, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। मेरे साथ साथ आंसर दीजिएगा और फटाफट से टेस्ट लगाना है। डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन थे? Who was the author of Discovery of India? Very very important question है और आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है।
तो जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन सी को दिया है जवाहरलाल नेहरू, उनका बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन है आपके सामने, श्रीहरिकोटा किस राज्य में स्थित है? Sriharikota is located in which state? Option आपके सामने है गुजरात, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। तो आंसर मैच कीजिएगा, क्या आप सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है आंध्र प्रदेश? उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने, सीआरपीएफ का मुख्यालय कहां पर स्थित है? Where is headquarter of CRPF located? बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा इसका, नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर सिक्स आंसर देंगे, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? Where is national sport day celebrated? तो ऑप्शन इसका सी बिल्कुल सही करेक्ट आंसर होगा, उनतीस अगस्त। अपना आंसर मेरे से पहले आपको देना है और आपको यदि समय चाहिए तो आप सेशन को रोक सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, विश्व का सबसे बड़ा और गहरा महासागर कौन सा है? आर्कटिक महासागर, अटलांटिक महासागर, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी प्रशांत महासागर। क्वेश्चन नंबर आठ है आपके, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? प्रतिभा पाटिल, इंदिरा गांधी, किरण बेदी या फिर सरोजिनी नायडू। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, प्रतिभा सिंह पाटिल। इंदिरा गांधी भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री, किरण बेदी भारत की पहली महिला आईपीएस, सरोजिनी नायडू भारत की पहली महिला राज्यपाल। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है, भारत का सबसे बड़ा पशु मेला कहां पर लगता है? Where is India's largest animal fair held? और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और वेरी वेरी स्टैटिक क्वेश्चन है जी। भारत का सबसे बड़ा पशु मेला लगता है सोनपुर बिहार में। ऑप्शन इसका बी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस सामने स्क्रीन पर, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? When was the World Trade Organization established? जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म है डब्ल्यू टी ओ। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए 1995 में। और आपसे एग्जाम में डब्ल्यू एच ओ की स्थापना भी पूछ सकता है, विश्व स्वास्थ्य संगठन, तो ध्यान रखिएगा 1948। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपके सामने 11, प्रसिद्ध इंपीरियल पैलेस कहां पर स्थित है?
यहां पर कंफ्यूजन होगी विद्यार्थियों को, बहुत सारों को। Where is the famous imperial palace located? तो इंपीरियल पैलेस जो है यह टोक्यो जापान में है। जिन्होंने ऑप्शन डी को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट होगा। चलिए नंबर 12 डिस्कस करते हैं। बगदाद किसकी राजधानी है? Baghdad is whose capital? Iran, Iraq, Bahrain या फिर यूएई। बगदाद जिसकी कैपिटल है उसका नाम है इराक। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपके सामने 13, किसान घाट किसका समाधि स्थल है? किसान घाट किसका समाधि स्थल है? राजीव गांधी, मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री या फिर चौधरी चरण सिंह। तो आंसर मैच कीजिएगा। जिन्होंने भी ऑप्शन डी को आंसर दिया है चौधरी चरण सिंह, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन के सामने जी, सुब्रतो कप किस खेल से संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा गया प्रश्न। सुब्रतो कप का संबंध किससे है? तो यह फुटबॉल से है। ऑप्शन ए सभी का सही होगा। चलो क्वेश्चन नंबर 15 है, सामान्य ज्ञान का लास्ट प्रश्न, राष्ट्रपति के लिए न्यूनतम उम्र सीमा कितनी है? What is the minimum age limit for the president? तो यहां पे बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन इसका सी होगा, 35 ईयर। राष्ट्रपति के लिए न्यूनतम उम्र सीमा होती है 35 वर्ष। चलो यहां पर होता है। अब सेक्शन बी है आपका सामान्य ज्ञान 16 से 30। आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर 16 का, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? करवाया गया प्रश्न है और आपके एग्जाम में भी पूछा गया प्रश्न है। Which vitamin is found in cobalt? Option इसका डी करेक्ट होगा, विटामिन बी ट्वेल्व। और इसका रासायनिक नाम भी क्या है? साइनोकोबाल्मिन। साइनोकोबाल्मिन। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 है आपके सामने, खट्टे दूध में कौन सा अम्ल होता है? Which acid in sour milk? खट्टा दूध हो गया, दही हो गया, दूध से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट होते हैं उन सभी के अंदर लैक्टिक अम्ल होता है। ऑप्शन सी जिन्होंने आंसर दिया है उनका करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने आंसर सही दिया है? चलिए क्वेश्चन आंसर मैच कीजिएगा। मीथेन का सूत्र क्या है? What is the formula of methane? Correct answer होगा आपका N H four, option B. जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर दिया है उनका करेक्ट आंसर है एन एच फोर, बोल रहा हूं सी एच फोर, ठीक है, सी एच फोर। और देखिएगा एन एच थ्री होता है अमोनिया का सूत्र।
चलो क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने है, विमानों की ऊंचाई ज्ञात करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? अल्टीमीटर, टैकोमीटर, ऑडोमीटर या फिर इनमें से कोई नहीं। उड़ते हुए विमानों की ऊंचाई नापने के लिए हम प्रयोग करते हैं अल्टीमीटर का। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा जी, option A. Question number twenty सामने, सूर्य ऊर्जा कैसे उत्पन्न होती है? ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा, न्यूक्लियर फ्यूजन, नाभिकीय संलयन के द्वारा सूर्य ऊर्जा उत्पन्न होती है। क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने, सिलिकॉन कैसा पदार्थ है? और जिन्होंने भी अभी तक हमारा ये सेशन लाइक नहीं किया, मैं उम्मीद करूंगा आपको सेशन पसंद आ रहा होगा, लाइक जरूर कीजिएगा जितने भी विद्यार्थी हमारा ये सेशन देख रहे हैं। और आपका कोई विद्यार्थी है, कोई फ्रेंड है जिसका आर्मी का एग्जाम है 28 फरवरी या फिर आने वाले एग्जाम की तैयारी कर रहा है, उसे हमारा ये वीडियो ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है हमारा सेशन आप सभी के लिए हेल्पफुल होने वाला है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएंगे। सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, ये सभी के सभी सेमीकंडक्टर होते हैं, अर्धचालक होते हैं। ऑप्शन इसका सी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 22 दीजिएगा, तीन मूल रंग कौन कौन से हैं? What are the three basic colours? तीन मूल रंग कौन कौन से हैं? तो यहाँ पे जिन्होंने भी ऑप्शन ए को दिया है लाल, नीला और हरा, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 है आपके सामने, किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है? तरंग दैर्ध्य किस रंग का सबसे कम होता है? तो यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है और लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू के सामने, प्रकाश का वेग अधिकतम कहां पर होता है? What is the maximum velocity of light? जल में, कांच में, निर्वात में, नायलॉन में। तो देखिए प्रकाश का सबसे अधिक वेग होता है निर्वात में, वैक्यूम में। ऑप्शन इसका सी करेक्ट आंसर होगा। और साथ में मैं बात करूं ध्वनि का सर्वाधिक वेग होता है कहां पे? ठोस में। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 है, ठोस कपूर का सीधा वाष्प बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन, वाष्पीकरण, संघनन या फिर घनीकरण। ठोस कपूर का सीधे वाष्प बनने की प्रक्रिया को बोलते हैं सब्लिमेशन, यानी कि ऊर्ध्वपातन। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। वाष्पीकरण पता होना चाहिए, द्रव से गैस।
नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स आपके सामने, एक कैलोरी कितने जूल के बराबर होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक कैलोरी कितने जूल के बराबर होती है? ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 27 है जी, चाल, दूरी, विद्युत धारा और आयतन किसके उदाहरण हैं? सदिश राशि, अदिश राशि दोनों या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी, अदिश राशि के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपके सामने, पास्कल किसका मात्रक है? हुज यूनिट इज पास्कल? संवेग, दाब, भार या फिर दूरी। बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, प्रेशर का मात्रक होता है पास्कल। क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने है, टमाटर में लाल रंग किसके कारण होता है? टमाटर में लाल रंग का कारक, राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, लाइकोपिन के कारण टमाटर में लाल रंग होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, सामान्य विज्ञान का लास्ट प्रश्न, सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? Which is the largest bird? तो आंसर मैच कीजिए, जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर दिया है शत्रुमुर्ग, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। हमिंग बर्ड जो है यह सबसे छोटा पक्षी है, ये भी ध्यान रखेंगे। ओके, अब देखो यहाँ पर आपके सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान कंप्लीट। अब आपका सेक्शन सी है गणित का सेक्शन, और आपको बिल्कुल कंप्लीट टेस्ट लगाना है, आपको बिल्कुल भी बीच में छोड़कर नहीं जाना है, अपना कॉपी पेन लेकर बैठिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस, निम्न में से क्या 12 का वर्ग है? 12 का स्क्वायर आपको बताना है क्या होता है, तो 144 होता है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। 169 जो है यह 13 का स्क्वायर है और 121 किसका स्क्वायर है, ये 11 का स्क्वायर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर के सामने, 720 रुपए का 5% वार्षिक ब्याज की दर से 2 वर्ष का साधारण ब्याज कितना होगा? तो देखिएगा मैं डायरेक्ट ही क्वेश्चन को सोल्व करूंगा, यदि आपको समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं, नहीं तो आप वीडियो को चलते चलते ही मेरे से पहले सोल्व करना। साधारण ब्याज का सूत्र होता है सिंपल इंटरेस्ट का क्या होता है, मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे में 100। ओके, तो देखो साधारण ब्याज मूलधन कितना है 720 है, दर है आपकी 5%, समय है आपका 2 वर्ष, भाग करेंगे किससे, 100 से। जीरो से आपकी जीरो कैंसल। देखो 5 दूनी कितने होते हैं, 10 होते हैं, और ये 10 से आपका नीचे वाला 10 भी कैंसल, तो बहत्तर रुपये आपका करेक्ट आंसर होगा जी। ऑप्शन बी जिन्होंने आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है।
चलो क्वेश्चन नंबर 33 का आंसर दो जल्दी से। किसी वस्तु की एक सौ अस्सी रुपए में खरीद कर दो सौ चालीस रुपए में बेचने पर लाभ प्रतिशत की गणना करो। लाभ प्रतिशत प्रॉफिट परसेंट का सूत्र क्या होता है? लाभ गुणा सौ बटे में क्रय मूल्य यानी कि सीपी। अब ध्यान से देखो, एक सौ अस्सी रुपए की वस्तु खरीदी है, दो सौ चालीस रुपए में बेच दी, लाभ कितने का हुआ? साठ रुपए का, है ना। लाभ गुणा सौ, क्रय मूल्य कितना है आपका? एक सौ अस्सी है, तो नीचे आपको एक सौ अस्सी करना पड़ेगा। इतना सभी को समझ में आया? अब देखो यहाँ से इसको कैंसिल करेंगे फटाफट, साठ एकम साठ और साठ दिया एक सौ अस्सी, यानी कि सौ बटे में तीन, और इसको सोल्व करोगे तो आपका क्या आंसर आएगा? तैतीस पॉइंट तीन तीन, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने भी इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन ए को दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीस का आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपके सामने है, एक्स का मान ज्ञात करो। यदि 1500 का 45 प्रतिशत प्लस 100 का एक्स प्रतिशत 700 है तो हमको एक्स का मान ज्ञात करना है। तो बढ़ते हैं सॉल्यूशन की तरफ। देखिएगा पहले हम क्या करते हैं, 1500 का 45 प्रतिशत ज्ञात कर लेते हैं। ये दो जीरो से आपकी दो जीरो कैंसिल हो गई। अब आपको 45 को 15 से गुणा करना है, पच्चीस पंजे पच्चीस का पाँच हासिल दो, पाँच चौके बीस और दो बाईस। यहाँ पे पाँच आएगा, यहाँ पे आपका चार आएगा। तो 1500 का 45 प्रतिशत होता है 675। तो 675 प्लस 100 का एक्स परसेंट बराबर 700 है, यही है ना। अब देखो क्या करना है आपको, ये आप दो जीरो से इस दो जीरो को कैंसिल कर दो, 100 से 100 कट गया, 675 इधर जाके जब 700 में माइनस हो जाएगा तो x का मान कितना आ जाएगा, यहाँ से 25 आ जाएगा। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलो जी क्वेश्चन नंबर 35 है आपके सामने। मैं उम्मीद करूंगा सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। ए रेशो बी आठ रेशो नौ, बी रेशो सी सात रेशो पाँच है, तो बी रेशो सी का मान ज्ञात करना है। करवाया गया क्वेश्चन है, आपको एग्जाम में डायरेक्टली मिलेगा। A ratio B ratio C, A और बी का मान कितना है जी, आठ रेशो नाइन है, और बी और सी का मान है सेवन रेशो फाइव। आपको मैंने इसको करने के दो तरीके बता रखे हैं, बट हम डायरेक्टली करेंगे। देखो आठ को सात से गुणा करेंगे, आठ सते छप्पन, नौ सात तिरसठ और नौ पाँच पैंतालीस। ये आपका A ratio B ratio C आ गया। हमको बी रेशो सी का मान निकालना है, यानी कि हमको तिरसठ रेशो फोर्टी फाइव का मान निकालना है। ये देखो कहाँ पे कैंसिल हो रहा है, पहले किससे कैंसिल करेंगे, पहले आप इसको कैंसिल कर दो, तीन से तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, और यहाँ पर तीन एकम तीन, तीन पंजे पंद्रह। ये फिर से कैंसिल हो जाएगा, तीन सत्ता इक्कीस और तीन पंजे पंद्रह, सेवन रेशो फाइव आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स आपने आंसर देंगे जल्दी से। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का आंसर कि 720 मीटर लंबी ट्रेन 180 मीटर लंबे प्लेटफार्म को 18 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की लंबाई किलोमीटर प्रति घंटे में ज्ञात करो। आप देखिएगा, सबसे पहली बात आपको क्या करनी है, ट्रेन की सॉरी यहाँ पे ट्रेन की स्पीड होगा, ट्रेन की गति किलोमीटर प्रति घंटे में ज्ञात करो। ट्रेन की स्पीड होगा, यहाँ पे ध्यान रखिएगा स्पीड है। अब देखो स्पीड का सूत्र क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम होता है। ये रहा पहला केस। दूसरा केस क्या है कि प्लेट ट्रेन की लंबाई के साथ हमेशा प्लेटफार्म की लंबाई भी जुड़ती है, ये आपको ध्यान रखना है। अब बढ़ते हैं सॉल्यूशन की तरफ। तो देखिएगा स्पीड हमको निकालनी है, है ना, एक सौ सात सौ बीस में यदि मैं एक सौ अस्सी जोड़ दूं तो कितना बनेगा ये, ये आपका बनेगा 900, यानी कि डिस्टेंस आपका 900 आ गया। समय आपको दे रखा है 18 सेकंड। तो देखो 18 पंजे 90, तो ये 50 मीटर प्रति सेकंड है। अब ये आपका आंसर नहीं होगा क्योंकि हमको आंसर बताना है किलोमीटर प्रति घंटे में, और किलोमीटर प्रति घंटे को मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटे बदलने के लिए हम अठारह बटे पाँच से गुणा करते हैं। तो क्या करेंगे, हम 50 को अठारह बटे पाँच से गुणा कर देंगे तो यहाँ पे आपका 10 आ गया और यहाँ पे आपका 180 किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने सही आंसर दिया है? मैं उम्मीद करूंगा सभी ने आंसर बिल्कुल करेक्ट दिया होगा। चलो जी, क्वेश्चन नंबर आपके सामने 37, जल्दी से तीन सात नौ ग्यारह तेरह दो का औसत ज्ञात करो। औसत सभी को पता होगा क्या होता है, संख्याओं का योग बटे में कुल संख्या। तो पहले इन संख्याओं का योग कर लो, इनका योग कितना है, छः और सात तेरह, तेरह और नौ बाईस, बाईस और ग्यारह तैतीस, तैतीस और दो पैंतीस, और पैंतीस में तेरह जोड़ेंगे कितना आएगा, पैंतीस में यदि हम तेरह जोड़ेंगे तो फोर्टी एट आएगा। तो टोटल फोर्टी एट है। संख्याएं कितनी हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः को अड़तालीस से भाग करेंगे तो आठ आपका ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। आपको एग्जाम में भी ऐसे ही फुर्ती के साथ फटाफट से क्वेश्चन को सोल्व करना है। चलो इसके तरफ चलते हैं जल्दी से। दो बटे पाँच भिन्न को, दो बटे पाँच भिन्न को प्रतिशत में बदलो।
क्या करते हैं, भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए 100 से गुणा कर देते हैं। सिंपल, पाँच दूनी दस और बीस दूनी चालीस प्रतिशत, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। चलो जी, क्वेश्चन नंबर उनतालीस का पोस्टमार्टम करो, जल्दी से इसका पोस्टमार्टम करेंगे, हल करो इसको। तो मैं बढ़ता हूं सॉल्यूशन की तरफ। यहां पे लिख दिया मैंने नौ और एक दो तीन चार, तो नीचे चार जीरो आ जाएगी और फिर एक आ जाएगा, और ये सारा किसमें है, अंडर रूट में है जी। आप देखो तीन का वर्गमूल कितना होगा, नौ का वर्गमूल कितना होगा, तीन होगा, और दस हजार का वर्गमूल कितना होगा, सौ होगा। सोल्व करेंगे जीरो पॉइंट जीरो थ्री आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है जी। क्वेश्चन नंबर चालीस करो जल्दी से आपके सामने स्क्रीन पर। एक घन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल 216 वर्ग सेंटीमीटर है तो घन की भुजा ज्ञात करो। तो घन के संपूर्ण पृष्ठ का फॉर्मूला होता है six A square. Six A square का मान कितना दे रखा है आपको, 216 दे रखा है, बराबर हो गया छः से भाग हो जाएगा छः तिया अठारह और छिकम छिकम छत्तीस, यानी कि ए स्क्वायर यहाँ पे बचा और यहाँ पे ए स्क्वायर का मान 36। अब ए स्क्वायर का मान 36 है तो ए का मान कितना होगा, 6 होगा, यानी कि ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे 6 सेंटीमीटर। क्या सभी ने सही आंसर दिया है? चलो क्वेश्चन नंबर 41 सामने है, घनाभ के आयतन का सही सूत्र क्या होगा? घनाभ के आयतन का सही सूत्र क्या होगा? वॉल्यूम ऑफ द क्यूबॉइड, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है, length into breadth into height. Got it? चलो जी क्वेश्चन नंबर सर जल्दी से देंगे। किसी वर्ग का क्षेत्रफल 400 वर्ग सेंटीमीटर है तो उसका परिमाप क्या होगा? वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए स्क्वायर, वर्ग का परिमाप क्या होता है, फोर ए। तो देखो ए स्क्वायर का मान कितना दिया हुआ है हमको, 400 दिया हुआ है, तो यहां से ए का जो मान आएगा वो 20 आ जाएगा, क्योंकि 20 का स्क्वायर ही कितना होता है, 400 होता है। समझ गए? हमको फोर ए का मान निकालना है, तो चार गुणा बीस कर दो, क्या आंसर आएगा आपका, 80 आ जाएगा। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर होगा। 43 क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर इसका दो जल्दी से। कोई धनराशि साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष में छह गुणा हो जाती है तो कितने वर्ष में यह ग्यारह गुणा हो जाएगी?
तो देखो साधारण ब्याज का मैं आपको कंप्लीट वीडियो करवा चुका हूं, यदि आपने नहीं देखा तो उसको जाकर जरूर देखिएगा। अब देखो कोई धनराशि कितनी है, चार है, सॉरी माना कोई धनराशि आपकी एक है, यदि वो छः गुणा हो जाएगी तो छः हो जाएगी, कितना ब्याज लगेगा उस पर, पाँच ब्याज लगेगा। तो हमको यहाँ पे हमेशा ब्याज ही लिखना है कि कोई धन चार वर्ष में छः गुणा हो रहा है तो यहाँ पे बराबर आप ब्याज लिखेंगे, पाँच आपका ब्याज आया है। मैट्रिक बता रहा हूँ आपको, ध्यान रखिएगा। कोई धन चार वर्ष में छः गुणा हो रहा है तो हम यहाँ पे हमेशा ब्याज लिखेंगे। तो वह धन कितने वर्षों में, जिसको हमने एक्स मान लिया, ग्यारह गुणा हो जाएगा। अब कोई धन एक है वो ग्यारह गुणा होगा तो ब्याज कितना लगा, दस लगा। यहाँ पे हम हमेशा ब्याज लिखेंगे। क्या ये स्टेप समझ में आया? अब क्या करो, आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो और आपका आंसर आ जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद 40 होगा, नीचे आपका होगा पाँच एक्स, तो भाग करेंगे कितना आएगा, आठ। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलो क्वेश्चन फोर आपके सामने है, अब इसको हल करो। इसको भी सोल्व करने के आपके दो तरीके हैं। एक, यदि आपको स्क्वायर याद है तो आप आसानी से सोल्व कर लोगे। क्या होगा, 16 का स्क्वायर दो सौ छप्पन, बारह का स्क्वायर कितना होता है जी, एक सौ चौवालीस, माइनस कर दो 112, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। अगर कभी मान लो आपके सामने अभी तो सिंपल रकम दी है, यदि आपको बोलता 112 का स्क्वायर माइनस 90 का स्क्वायर, तब तो प्रॉब्लम हो जाती ना। तो ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए आपको एक फॉर्मूला याद रखना है। ये क्या है आपका, A square minus B square है। इसका सूत्र होता है ए प्लस बी गुणा ए माइनस बी। तो मैं एक बार सोल्व करके भी दिखा देता हूं आपको। देखो 16 और 12 को जोड़ोगे कितना आएगा, यहाँ पे आपका आ जाएगा 28, है ना, गुणा 16 माइनस बारह कितना होगा, चार होगा। गुणा कर दो, आठ चौके बत्तीस का दो हासिल तीन, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, option A correct answer. Question number 45 है आपका गणित का लास्ट क्वेश्चन है जी। तीन के प्रथम नौ गुणजों का औसत ज्ञात करो। तीन के प्रथम नौ गुणजों का औसत तो क्या होंगे, तीन छः नौ बारह पंद्रह, ऐसे ही करते करते आपका ट्वेंटी सेवन तक होगा, नौ तिया सत्ताईस। अब ट्रिक क्या थी, आपको हर बार बताया है कि जब भी सीरीज का अंतर समान हो तो हमारा, क्योंकि सीरीज में अंतर कितने का है, सभी में अंतर कितने का है, ये तीन तीन का अंतर है, सभी तीन के गुणज हैं। तो औसत निकालने का सूत्र होता है पहली संख्या प्लस लास्ट संख्या बटे में दो।
पहली संख्या तीन है, लास्ट की संख्या ट्वेंटी सेवन है, तीस हो गया और दो से भाग करेंगे तो आपका पंद्रह एवरेज आएगा, ऑप्शन बी। जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर दिया है उनका करेक्ट आंसर है। चलो यहाँ पे आपका गणित कंप्लीट होता है आपके सामने रीजनिंग का, और जल्दी से सॉल्व करेंगे। सेक्शन चार क्या है आपके सामने? सेक्शन चार रीजनिंग। यहां पर बताइए क्या लॉजिक फॉलो हो रहा है। तो देखो ए की प्लेस वैल्यू एक होती है, बी की प्लेस वैल्यू दो होती है। यदि हम इनको जोड़ेंगे तो कितना बनेगा? तीन बनेगा, और तीन जो है वो सी की प्लेस वैल्यू है। ये लॉजिक लग रहा है। जैसे ई की प्लेस वैल्यू पाँच, एफ की प्लेस वैल्यू छः, इनको जोड़ेंगे कितना बनेगा? ग्यारह बनेगा, और ग्यारह किसकी प्लेस वैल्यू है? के की प्लेस वैल्यू है। समझ गए? अब देखो सिंपल सी बात है, आई की प्लेस वैल्यू कितनी है? नौ है। जे की प्लेस वैल्यू कितनी है? दस है। इनको जोड़ेंगे तो कितना बनेगा? उन्नीस बनेगा, और उन्नीस किसकी प्लेस वैल्यू है जी? उन्नीस प्लेस वैल्यू होती है आपकी एस की। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। समझ गए ना? चलो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 47 आपके सामने। जल्दी से आंसर दीजिएगा, यहाँ पे क्या लॉजिक फॉलो हो रहा है, यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी? तो ये तो मल्टीपल हो रहे हैं, छह सते बयालीस, आठ सते छप्पन, नौ आठ बहत्तर। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर डायरेक्शन का क्वेश्चन है, उम्मीद करूंगा आप सभी सोल्व कर रहे होंगे। मैं पहले डायरेक्शन बना देता हूं। ये होता है आपका पूरब, ये होता है पश्चिम, ऊपर होता है उत्तर और नीचे होता है दक्षिण। अब देखो श्याम उत्तर की ओर कुछ दूर चलने के बाद, श्याम कहाँ है जी? श्याम मान लो यहाँ है। उत्तर की ओर कुछ दूर चलने के बाद अपने बाईं ओर मुड़ता है और कुछ दूरी तय करता है। बायां क्या होता है? लेफ्ट साइड होती है। अपने लेफ्ट साइड मुड़ा और उसने कुछ दूरी तय की। इसके बाद वह अपने दाईं ओर मुड़ता है। अब ये दाईं ओर मुड़ता है और कुछ दूरी चलने के बाद दायां होता है राइट, वह फिर से दाईं ओर मुड़ता है। अब वह किस दिशा की ओर जा रहा है? तो यहाँ पे कौन सी दिशा है? पूरब दिशा की ओर जा रहा है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हमने आंसर देंगे जल्दी से, इसका आंसर दो जल्दी से। ब्लड रिलेशन का मैं आपको बिल्कुल कंप्लीट टॉपिक करवा चुका हूं। अगर आपको बिल्कुल ब्लड रिलेशन नहीं आता तो आप यूट्यूब पे लिखेंगे blood relation Shubham e classes, हमारा पूरा सेशन आ जाएगा। ब्लड रिलेशन मैंने आपको डिटेल से करवाया है। एक बार मैं फिर से आपको बेसिक बता दूं कि जो मेल होता है उसके ऊपर हम प्लस का साइन डालेंगे और जो फीमेल होगा उसके ऊपर हम माइनस का साइन डालेंगे। भाई और बहन को हम एक सीधी लाइन में व्यक्त करेंगे और पति और पत्नी को हम एक दूसरे के बराबर दिखाएंगे। गॉट इट? और पिता और पुत्र जो हैं, यानी कि माता और पुत्री, वो ऊपर होंगे और पुत्र और पुत्री कहाँ होंगे? नीचे होंगे।
अब मैं अप्लाई करके दिखाता हूं, आप सभी समझ जाओगे कि ए माता है बी की, कि ये जो ए है ये माता है किसकी, बी की। सी और डी बहनें हैं, इसको छोड़ो अभी। बी डी का पिता है, यानी कि बी फादर है किसका, ए डी का। डी नीचे चला गया और डी और सी क्या थी भाई, ये तो बहनें थी। तो ए के पति ई का, ए का जो हस्बैंड होगा वो ई होगा। ए के हस्बैंड ई का सी से क्या संबंध है, तो ये सी का क्या लगेगा, दादा लगेगा। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर होगा, है ना। सी के पिता का पिता कौन लगेगा, उसका दादा लगेगा। क्वेश्चन नंबर 50 है और आज का लास्ट क्वेश्चन है। जल्दी से आंसर दीजिएगा और सेशन कंप्लीट होने के बाद सभी विद्यार्थी अपना स्कोर लिखेंगे कि आपका स्कोर कितना है, आपको हमारा ये सेशन कैसा लगा, आपको हमारा पढ़ाया हुआ कैसा लगता है। यहाँ पे आंसर देंगे। बहुत ही सिंपल लॉजिक फॉलो हो रहा है। देखो 10 क्या है, 10 का स्क्वायर प्लस 10 कितना होता है, 110 होता है। 20 का स्क्वायर प्लस 10 कितना होता है, 410 होता है। 30 का स्क्वायर प्लस 10 किया है 910। आगे 40 का स्क्वायर प्लस 10, 40 का स्क्वायर प्लस 10 यानी कि 1600 प्लस 10 कितना होगा आपका, 1610 होगा। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों ये थे आपके पूरे 50 प्रश्नों का मॉडल पेपर। बताइएगा आज का सेशन आपको कैसा लगा, और कल भी आपका पूरे 50 प्रश्नों का मॉडल पेपर आएगा। जिनका 28 फरवरी का एग्जाम है उनकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी, और जिनका आने वाला एग्जाम है वो भी ध्यान रखिएगा, कल सुबह 10 बजे हमारा 50 प्रश्नों का मॉडल पेपर आने वाला है। ओके, तो यही था आज का सेशन।